हेलो दोस्तों, मैं युग आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप Fabricator हैं, Mechanical fitter हैं या फिर मैकेनिकल की किसी भी फील्ड से हैं तो आपके लिए आज की ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। Because आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि किसी भी प्लांट के मेंटेनेंस या फिर फैब्रिकेशन वर्क में किन किन बेसिक टूल्स का यूज़ किया जाता है। तो अगर आप फ्रेशर हैं या फिर इस फील्ड में आना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, because interview के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। सो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। नट और बोल्ट को टाइट या फिर लूज़ करने के लिए commonly adjustable wrench, pipe wrench, chain wrench या फिर रैचेट टाइप के रिंच का यूज़ किया जाता है। रैचेट रिंच बेसिकली रैचेट और सॉकेट का कॉम्बिनेशन होता है, बट किसी भी नट को खोलने या फिर टाइट करने के लिए कॉम्बिनेशन टाइप के स्पैनर को सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जिनका एक एंड ओपन एंडेड हेड की तरह होता है और दूसरा एंड रिंग हेड की तरह, बट दोनों हेड की साइजेस सेम होती हैं। सो स्पैनर की किसी भी साइड को आप अपनी जॉब के अकॉर्डिंगली यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हैमरिंग रिंच को भी किसी नट को कसने या फिर खोलने के लिए यूज़ किया जाता है। एक्चुअली हैमरिंग रिंच को नट में फिक्स करने के बाद उस रिंच के ऊपर हैमर से मारा जाता है ताकि नट को प्रॉपरली लूज़ या फिर टाइट किया जा सके। नेक्स्ट टूल है हैमर। वैसे तो हैमर कई तरह के होते हैं जिनके यूज़ भी अलग-अलग होते हैं, बट अगर आप फिटर हैं तो जनरल मेंटेनेंस के लिए आपके पास एक स्लेज टाइप का हैमर तो होना ही चाहिए। और अगर आप किसी ऑयल एंड गैस रिफाइनरी की फील्ड से हैं तो ध्यान रखें कि ऐसी जगह आग लगने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। सो आपको प्लांट एंड रिफाइनरी में हमेशा ब्रास से बने हैमर को ही यूज़ करना चाहिए, जो कि एक नॉन स्पार्किंग मटेरियल होता है। और जब आप ब्रास के हैमर से वर्क पीस में हैमरिंग करते हैं तो उस स्पॉट में किसी भी तरह का स्पार्क नहीं होता है और आप हैमर का सेफली यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट कुछ कॉमन यूज़ होने वाले टूल्स हैं प्लायर, स्क्रू ड्राइवर और एलन कीज़, जिनका यूज़ एलन टाइप के बोल्ट और स्क्रू को खोलने या फिर टाइट करने के लिए किया जाता है। प्लांट के जनरल मेंटेनेंस में फ्लैट और स्टार टाइप के स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत सबसे ज़्यादा होती है, जो कि आपके टूल बॉक्स में हमेशा होना ही चाहिए। नेक्स्ट जो टूल्स हैं वो हैं चॉक, लाइन डोरी और सेंटर पंच, जो कि बेसिकली एक मार्किंग टूल होते हैं और इनका यूज़ हम किसी वर्क पीस के ऊपर परमानेंट या फिर टेम्परेरी मार्किंग करने के लिए करते हैं।
जबकि किसी पाइप के ऊपर मार्किंग करने के लिए पाइप रैप को यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है एंगल ग्राइंडर, जिसका यूज किसी फ्लैट वर्क पीस की कटिंग या वर्क पीस के सरफेस से अनवांटेड पार्टिकल्स को रिमूव करने के लिए किया जाता है। सो, अगर आपको वर्क पीस की कटिंग करनी है तो आप ग्राइंडर में कटिंग व्हील को फिक्स करके वर्क पीस की कटिंग कर सकते हैं। या फिर अगर आपको किसी जॉब की मेटल सरफेस को क्लीन करना हो तो उसके लिए आप ग्राइंडिंग व्हील, बफिंग व्हील या वायर का ब्रश को यूज़ करके वर्क पीस के सरफेस को अच्छी तरह से क्लीन कर सकते हैं। इसी तरह से आप फाइल को भी मैनुअली यूज़ करके वर्क पीस के सरफेस की डीबरिंग और क्लीनिंग कर सकते हैं। साथ ही फाइल का यूज़ टूल की एज को शार्प करने के लिए भी किया जाता है। नेक्स्ट टूल जो कि किसी भी फैब्रिकेशन वर्क में सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं वो हैं सी क्लैम्प, पाइप वाइस और लेग वाइस, जिनका काम वर्क पीस को अच्छी तरह से पकड़ के रखना होता है। लाइक अगर हमें किसी जॉब में ड्रिलिंग करनी है, कटिंग करनी है या फिर वेल्डिंग करनी है तो ऐसी सिचुएशंस में कई बार हमें जॉब को स्ट्रांगली होल्ड करने की ज़रूरत होती है। सो ऐसे केसेस में आप इन टूल को यूज़ करके जॉब को अच्छी तरह से फिक्स कर सकते हैं। नेक्स्ट टूल्स हैं hydraulic jack and chain block, जिनका यूज़ करके आप किसी भी वजनी वर्क पीस को मैनुअली बहुत ही कम एफर्ट के साथ आसानी से लिफ्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है ड्रिल बिट। अगर हमें किसी जॉब में किसी स्पेसिफिक साइज़ के होल की रिक्वायरमेंट होती है तो उसके लिए आप ड्रिल बिट से ड्रिलिंग करके रिक्वायर्ड शेप एंड साइज़ के होल को क्रिएट कर सकते हैं। ड्रिल बिट को commonly H S S, it means high speed steel से बनाया जाता है। और अगर आपको किसी वर्क पीस में इंटरनल थ्रेड को क्रिएट करना होता है तो उनके लिए थ्रेड टैप्स को यूज़ किया जाता है, जो कि taper tap, plug tap and bottoming tap का एक कंप्लीट सेट होता है, जिनको वर्क पीस में वन बाई वन इंसर्ट करने के बाद मैनुअली घुमा करके आप बहुत ही आसानी के साथ जॉब में इंटरनल थ्रेड को बना सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी और मैंने इस टॉपिक को दो पार्ट में डिवाइड किया है। सो वीडियो के आज इस वाले पार्ट में मैंने आपको जनरल टूल्स के बारे में ब्रीफिंग की है, बट वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि किसी भी मेंटेनेंस या फिर फैब्रिकेशन वर्क के लिए किन किन मेजरिंग टूल्स का यूज़ किया जाता है। और अगर आपको वीडियो का ये वाला पार्ट अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। Thank you for watching.